हेलो गाइज वेलकम टू अनेदर वीडियो अप स्टॉक मार्गे फेंट लाइट ब्लेंडर्स एंड डिश्टिलर्स लिमिटेट की ओर से जून क्वार्टर की फिनांशल रिजल्ट पेस हो चुका है और चुका है एक्शली गाइज मार्च क्वार्टर की रिजल्ट आउट क्वार्टर के नियर इनकरिश किया है लेकिन बहुत कम उसका पॉफिट में दिकावर किया है और और यहां पे गाइज पॉप्रेटिंग पॉफिट सिस्टी टू पॉण वन के रोड का क्वार्टर ओन क्वार्टर यार ओन यर में इंक्रीज क्या बट कम्पनी को जो है इस बार का डेप्रेशेशन एक्स्पेंस बहुत ज्यादा पे करना पड़ा एटीन पॉण सावन के करोड का छॉप्राइब को बात करें तो इंकम में सब्सक्राइब करें इसके क्वार्टिंट करोड कोड़ करें तो इंकम इंक्रीज है है लेकिन एक्स्पेंस हुआ 7426.4 करोड का 23 में 6920.6 करोड का लेकिन एक्स्पेंस भी इंक्रीज किया है और यहां पे कंपनी का एक्सेप्शनल आइपम से 4.9 करोड का खर्च हुआ है फिनांस कोस्ट में 172.7 करोड का डेप्रेशेशन एम्रोटाजिशन में 57.8 करोड का कर्च हुआ जिसके करण पॉफिट है 12.7 करोड का 23 में 5.9 करोड का इंक्रीज करता है वह देखने को मिला है लगवा डबल टू टाइम्स इंक्रीज किया है नेट पॉफिट है 1.8 करोड का गुद टैच्स पे करना पड़ा बहुत चाह्स पे लॉसेस की यर ओन यर में बहुत ज्यादा हुआ है और क्वाटर ओन क्वाटर की इंकम में भी डाउन देखने को मिला है अगर हमें स्टैंडल ओन रिजल्स को कवर करें इंकम में सब्सक्राइब सब्सक्राइब दिसंबर में 2077.8 करोड का और मार्स 23 में 1717.5 करोड का इंकम में ग्रीज किया है एक्पेंसे 1697.4 करोड का 23 में 2015.5 करोड का और 23 में मार्स 23 में 1666.6 करोड का एक्पेंस हुआ था quarter on quarter में down year on year में increase किया है operating profit है 1.5 करोड का December 23 में 2.5 करोड का लॉस है और June 23 में 75 लाक्स का प्रोफित है quarter on quarter सब्सक्राइब की सब्सक्राइब का मर्च 256 107 विर्व में किया है कंपनी का अगर देखा जाए ना तो अच्छी रिजल्ट पेश किया यहां पर क्वार्टर का इंकम में डाउन है लेकिन स्टैंडलाण में प्रॉफिट यह रॉन यह में बहुत अच्छी ग्रोथ हुआ अगर शेयर को इंपक्ट कर सकता है तो वह है इसके इंकम इंकम तो डाउन इसके इंपक्ट कर सकता है जो कि इसका रिजल्ट आया 450 में और 292.2 रुपीज पे शेयर क्लोज किया 3.7 परशन का अज क्रेश किया है फाइब में 10.8 परशन का क्रेश किया वन मन्त में कमपनी जो है अगर हम देखेंगे सगंड जुलाई को लिस्टेड हुआ है और लिस्टेड होने के बाद 5 जुलाई को हाई बनाया था 344 रुपीज का और इसके बाद कमपनी करेक्शन हुआ और 57 परशन का करेक्शन लिया अगर निगेटीव उपन होता है तो एक निया फिर से बहुत ज़्यादा सपोर्ट ले सकता है लगए 280 के नीची आ सकता है इसके करण गाइस मतलब कि अल्कोहल बिजनस एक कंपनी का और इस लिए गाइस इसमें किसी क्वाटर में अचीए इंकम प्रॉफिट होती हलती हो तो किसी क्वाठर में कम दिमांड होती है। इसलिए इसको में कभर करेंगे। इस बाह स्नैप्श्ट अगर देखिए है तो 7.5% का improve किया profit after tax 14.3% का increase किया तो गाइस कंपनी ओ जो फिनाशल या रेंडे नो बहुत अच्छी रिजल्ट पेश किया अब इंपोर्टन होगा इसका फर्स्ट क्वार्टर का रिजल्ट फर्स्ट क्वार्टर में कैसा कंपनी पर्फॉर्म करता है यह इंपोर्टन रहे क्यों फर्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट हो सकता है तो इस में नेक्स्ट मंथ में कंपनी का रिजल्ट आ सकती है तो हम लोग जाए वेडियो कहीं पर रेंड करते हैं और कोई डाउटर कमेंट बॉक्स में पुछे मिलता है नेक्स रोड़र में दिलन बबा करको दो समय हो मॉड़ा गिजा पी मिलता है रिजल्ट के रिजल्ट